हेलो मेरी प्यारी फैमिली, कैसे हैं आप सब? ये आप देख सकते हैं कितनी यमी दिख रही है ना ये डिश। ये मैंने ना कुछ अलग सी रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने की कोशिश की है। ये मैंने पहले भी कई बार बनाई है, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन इसका ये कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है। इसे मैं स्टफ्ड पाव के नाम से बोलती हूँ। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आप इसे क्या नाम देना चाहेंगे। और पहले रेसिपी पूरी देख लीजिएगा फिर बताइएगा, क्योंकि इसमें है ढेर सारे ट्विस्ट। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। स्टफ्ड पाव बनाने के लिए सबसे पहले हम फिलिंग रेडी करेंगे। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने थोड़ा सा तेल ले लिया है, एक बड़ी चम्मच के करीबन मैंने तेल ले लिया है। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं डाल दूँगी एक छोटी चम्मच जीरा। देखिए जीरा चटकने लगा है, तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ करीबन पाँच से छः लहसुन को ना मैंने कूट के रख लिया है, वो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। आप एक चम्मच लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर बिल्कुल बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। लहसुन को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और फिर इसमें मैं डाल देती हूँ एक प्याज। प्याज को भी मैंने बिल्कुल बारीक कट करके रखा हुआ है। इसमें हम जो भी चीज़ यूज़ करेंगे ना वो सारी हमने बारीक कट करके रखी हुई है। प्याज को भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है आपने। साथ ही में मैं इसमें डाल देती हूँ नमक, आप स्वाद अनुसार डालें। मैं इसमें करीबन आधी छोटी चम्मच से ज़्यादा डाल रही हूँ। अब मैं इसमें डाल देती हूँ शिमला मिर्च। एक शिमला मिर्च को मैंने इस तरीके से छोटा-छोटा कट करके रखा हुआ है। जब प्याज भून जाए उसी के साथ इसमें डाल दीजिए, ताकि शिमला मिर्च भी हल्की सी भुने और फिर भुनी हुई शिमला मिर्च का टेस्ट अलग आता है। तो चलिए, शिमला मिर्च ने भी ना अपना स्वेट छोड़ दिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं टमाटर। यहाँ पर ना टमाटर को मैंने ना तो पीसा है ना इसे मैंने कट किया है। मैंने ना चॉपर से इसे बस जो रफली आप बोल सकते हैं ना पीसना, वो कर लिया है। ऐसा करने से जो इसमें बीज होते हैं वो भी नहीं पीसे हैं, तो इसका टेस्ट अलग है। तो आपको इस तरीके का चाहिए। अगर आप मिक्सी में पीस रहे हैं तो ज़्यादा मत पीसिएगा, और अगर आप कट कर रहे हैं तो बिल्कुल महीन कट कीजिएगा। अब बस सारी चीज़ों में हम टमाटर भी डाल देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें अच्छी तरीके से पका लेना है। ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पक जाएं, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और फिर इसे हम ढक कर छोड़ देंगे। ढक कर छोड़ने से ना सारी चीज़ें अच्छी मशी हो जाएंगी और बिल्कुल हमारी प्यूरी जैसा ये पेस्ट बनकर निकल जाएगा। तो चलिए, करीबन पाँच से छः मिनट मैंने इसे धीमी आंच में पकने के लिए छोड़ा था और ये जो हमारी सारी चीज़ें हैं ना इसमें अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। अब बारी है इसमें मसाले डालने की। तो बिल्कुल एक चौथाई छोटी चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कलर भी अच्छा आएगा, तीखापन तो आ ही जाएगा। एक चम्मच इसमें मैंने डाल दिया है पाव भाजी मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें मैं डाल रही हूँ गरम मसाला।
एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर ज़रूर डालिएगा। यहाँ पर ना मैंने इतनी सारी तीखी चीज़ें डाल दी है, इसलिए मैंने अलग से लाल मिर्च या फिर हरी मिर्च नहीं डाली है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़रूर डालिएगा। और एक चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है। टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लिख के रख लीजिए। अब बस सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। नमक तो हम पहले डाल ही चुके हैं। और इसे आप जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे ना, आप देखेंगे इसका कलर कितना ज़्यादा प्यारा आ रहा है, है ना, बहुत ही सुंदर दिख रही है। अभी ना जो हमें ग्रेवी चाहिए ना, वो थोड़ी ऐसी होनी चाहिए कि अलग-अलग ना लगे। उसके लिए क्या करें, पहले तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, काफ़ी ज़्यादा सूख चुका है ये। और फिर यहाँ पर है मेरे पास आधा उबला हुआ आलू, सिर्फ आधा चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमें आलू का टेस्ट नहीं चाहिए। आलू इसमें हम सिर्फ बाइंडिंग के लिए डालेंगे। बिल्कुल बारीक इसको आपको क्रश कर लेना है, या फिर आप इसे ना बिल्कुल ग्रेटर से ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और फिर इसे बिल्कुल मैश कर लेना है आपको प्यूरी में। और फिर आप अंतर खुद ही देख सकते हैं, पहले कैसे अलग-अलग हो रही थी और अब बिल्कुल एक दिल हो गई है हमारी ये प्यूरी। फाइनली इसमें मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी पिसी हुई चीनी। इससे ना जो हमने इसमें टमाटर डाला है उसका ना टेस्ट बैलेंस हो जाता है, बिल्कुल खट्टी सी नहीं लगती है ये आपकी ग्रेवी, अच्छा टेस्ट आता है। जैसे कि इमली का टेस्ट होता है, जैसे खट्टा मीठा सा होता है ना, बिल्कुल वैसा टेस्ट आता है। तो ज़रूर डालिएगा, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल आधी छोटी चम्मच। मैंने पिसी हुई चीनी डाली है, आप साबुत भी डाल सकते हैं। और बस फाइनली इसमें हम डाल देते हैं पनीर। पनीर को आप देख रहे हैं ना, मैंने किस तरीके से बिल्कुल छोटा-छोटा कट किया है। ऐसा ही तो हमें चाहिए पनीर। ये नहीं है कि मैं कंजूसी कर रही हूँ, लेकिन इसमें हमें बिल्कुल छोटा-छोटा ही चाहिए। आप भी छोटा-छोटा ही काटिएगा, बड़ा-बड़ा नहीं काटिएगा। अब बस इन सारी चीज़ों को ढक कर रख दीजिए और फिर पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसे दम पर पकने दीजिए ताकि पनीर के अंदर फ्लेवर्स चले जाएं। छः मिनट हो चुके हैं और ये हमारी बिल्कुल तैयार है फिलिंग। ऊपर से डाल दीजिए बस बिल्कुल बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। और देखिए कितनी यम्मी दिख रही है ऑलरेडी। क्या लग रहा है, क्या है ये, आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और दिखने में कैसी लग रही है ये भी ज़रूर बताइएगा, है ना। मैं वेट करूँगी आप सभी के रिस्पॉन्स का। तो चलिए ये हमारा रेडी है, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। अब हमें चाहिए यहाँ पर पाव। तो वो जो एक पैकेट आता है ना पाव का, वो मैंने ले लिया है। इसमें तोड़ना कैसे है पाव को, इस तरीके से दो के पेयर में इसे हमें तोड़ना है, अलग-अलग नहीं करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने ये दो पाव का एक पेयर बना के रखा हुआ है, ले लिया है मैंने। अब इसके अंदर जो स्लिट लगानी है हमें, तो लेंथ वाइज इसमें हमें स्लिट लगानी है, थोड़ा डीप लगाइएगा ताकि अच्छा होल सा बन जाए इस पाव के अंदर। तो देखिए किस तरीके से कैविटी फॉर्म हो गई है। बस जो हमने फिलिंग बनाई है ना, वो इस कैविटी के अंदर आप फिल कर दीजिए।
फिलिंग को आपको ठंडा वंडा कुछ नहीं करना है, आप गर्मा गर्म इसके अंदर भर दीजिए। बिल्कुल दिल खोल के इसमें फिलिंग भरिएगा, लेकिन इतना भी दिल मत खोल दीजिएगा कि पाव ही खुल जाए। तो बस यहाँ पर मैंने फिलिंग भर ली है पाव के अंदर। देखिए पाव हमारा खुला नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि ये दो पार्ट में हो जाए, है ना। अगर आप पाव नहीं यूज़ करना चाहते तो आप हॉट डॉग भी ले सकते हैं, उसमें ईजिली हो जाएगा। तो चलिए अब इसे हम सेक लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक सेक लिया है, कितना बढ़िया दिख रहा है। इसी तरीके से हम दूसरा सेक लेते हैं। कैसे सेकना है वो चलिए अभी देखते हैं। तो एक तवा ले लिया है मैंने, तवा में ना मैं थोड़ा सा घी डाल रही हूँ, आप बटर यूज़ कीजिएगा, आज ना घर में बटर ख़त्म है। तो इसमें ऊपर से डाल दीजिए थोड़ा सा पाव भाजी मसाला और थोड़ी सी धनिया पत्ती। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम आपको बिल्कुल धीमी रखनी है, वरना घी भी जल जाएगा, पाव भाजी मसाला भी जल जाएगा और फिर जो आप ये कोटिंग करना चाह रहे हैं ना पाव के ऊपर, वो पूरी जली जली सी दिखेगी। और बस आपको दोनों तरफ से, या इनफैक्ट आप कह सकते हैं चारों तरफ से आपको पाव को सेक लेना है। तो ऐसा करने से ना हल्की सी क्रिस्पीनेस आ जाती है पाव के आउटर साइड में और अंदर से पाव बिल्कुल अच्छा सॉफ्ट होता है, मुलायम होता है, तो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। जैसे पाव भाजी के लिए हम पाव सेकते हैं, बिल्कुल वैसे ही तो सेकना है, कोई रॉकेट साइंस थोड़ी है इसमें। <laughs> तो देखिए ये हमने सेक लिया है और ये देखिए कितना प्रिटी लग रहा है ना, इसके ऊपर जो धनिया पत्ती लगी हुई है, जो पाव भाजी मसाला लगा हुआ है, बहुत सुंदर दिख रहा है, है ना। हाँ थोड़ा दिखने में हैवी है लेकिन टेस्टी बहुत है, कुछ अलग हटकर है। गार्निशिंग के लिए मैं क्या कर रही हूँ, एक कोन मैंने बना लिया, इसके अंदर ना मैंने मेयोनीज़ डाल दी है और बस इस तरीके से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। आप ना अपने अकॉर्डिंग इसे जैसे गार्निश करना चाहें वैसे कर सकते हैं, अगर नहीं भी करना चाहें ऐसे ही खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। देखिए अब आपने ये रेसिपी पूरी देख ली, अब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि इस रेसिपी को आप क्या नाम देना चाहेंगे। देखिए इसे मैं ना एक तोड़ के दिखा रही हूँ आपको, अंदर किस तरीके से फिलिंग भरी हुई है। बाहर से हमारा पाव अच्छा क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है और साथ ही अंदर भरी हुई है ढेर सारी हमारी ये टेस्टी फिलिंग। और इस तरीके से तोड़ के खाइए, छोटा-छोटा करके मत खाइएगा, जैसे कि हम बड़ा पाव खाते हैं ना उस तरीके से खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। देखिए नॉर्मली हम पाव भाजी तो बनाते ही हैं घर में, लेकिन कुछ अलग तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट करके अगर घर में सबको खिलाया जाए ना तो सबको बहुत पसंद आता है। उम्मीद है आप सभी को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो उसकी पिक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। कहाँ शेयर करेंगे? आप मुझे Instagram पे पा सकते हैं, Facebook पेज है मेरा, Youtube पे भी शेयर कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। बस आपको सर्च करना है sonal ki rasoi। ये सारी चीज़ें आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। Thank you.